Welcome viewers. Artificial intelligence ने जहां बहुत सारी फील्ड्स में बिल्कुल चीज़ों को चेंज करके रख दिया है, वहीं पे बड़ी टेक कंपनीज इस सेक्टर में अपना लोहा मनवाने के लिए एक दूसरे को कम्पीट करने के लिए बहुत सारे नए टूल्स और नए लैंग्वेज मॉडल्स के साथ आ रही हैं। इसी से रेलिवेंट एक बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप की पेरेंट कंपनी मेटा ने एआई ट्रेनिंग चिप्स को कलेक्ट करना शुरू कर दिया है और एक proper separately data centers build कर रहे हैं ताकि वो एक नया पावरफुल chatbot क्रिएट कर सकें। कहा यह जा रहा है कि फेसबुक एक ऐसा chatbot क्रिएट करने जा रहा है जो कि ओपन एआई के ChatGPT फोर जो लॉन्च किया गया था उसको कम्पीट कर सके और मार्केट में एआई सेक्टर में जो फेसबुक के कंपटीटर्स हैं जैसे कि गूगल है, गूगल ने भी अपना एक AI chatbot लॉन्च कर दिया था just after ChatGPT open AI के लैंग्वेज मॉडल पब्लिश होने के बाद, बार्ड के नाम से, bard ai के नाम से इस वक्त भी वो इस्तेमाल हो रहा है। और गूगल के पास क्योंकि बहुत ज़्यादा डाटा था तो वो भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और ओपन एआई के ChatGPT लॉन्च करने की वजह से शायद गूगल ने उसको लॉन्च करने में थोड़ी जल्दी भी की थी, उसकी इसी वजह से जो उसका डेमो था उसमें एक मेजर मिस्टेक थी जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का सामना भी करना पड़ा था। बहरहाल ये दो generative AI के टूल इस वक्त बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में हैं, ChatGPT और bard ai। तो फेसबुक ने इनको कम्पीट करने के लिए एआई सेक्टर में अपना एक chatbot लॉन्च करने के बारे में उसने वर्किंग शुरू कर दी है। कहा यह जा रहा है जो हंड्रेड सीरीज़ है एनवीडिया की, जिसको इस्तेमाल किया जाता है फॉर एआई, उसको इकट्ठा किया गया है बहुत सारी बहुत बड़ी तादाद में और एक डाटा सेंटर बनाया जा रहा है ताकि इसको यूज़ किया जा सके। मज़ीद जो डिटेल्स हैं उसके मुताबिक ये है कि कंपनी इसका जो ट्रेनिंग प्रोसेस है इस नए लैंग्वेज मॉडल का, उसको अर्ली 2024 में शुरू करना चाह रही है ताकि इसको जल्द से जल्द मार्केट में लॉन्च करके जो अपनी एक कंपटीशन है उसमें अपना एक नाम बरकरार रखा जा सके, क्योंकि चीज़ें लास्ट ट्वेल्व मंथ्स में बहुत तेज़ी के साथ चेंज हुई हैं। ChatGPT जो था उसने बहुत सारी कंपनीज़ को, बहुत सारी जो बड़ी टेक कंपनीज़ थी उनका उन उनके लिए वो एक थ्रेट के तौर पे आया था। जो सर्च इंजन्स थे उनके लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट था कि बजाय इसके कि लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ों के लिए जब सर्च इंजन के पास जाते थे तो उसकी बजाय वही काम, वही सेम फंक्शनैलिटी ज़्यादा बेहतर तौर पे एक ह्यूमनॉइड स्टाइल में, एक कन्वर्सेशनल स्टाइल में ChatGPT प्रोवाइड कर रहा था, जिसकी वजह से गूगल ने भी अपना जो एआई लैंग्वेज मॉडल था उसने लॉन्च कर दिया bard ai के नाम से। तो कंपनी जो मेटा है वो बेसिकली ये चाह रही है कि वो अर्ली 2024 में इस लैंग्वेज मॉडल का भी ट्रेनिंग प्रोसेस शुरू कर दे। मज़ीद जो डिटेल सामने आई हैं उसके मुताबिक ये भी कहा जा रहा है कि mark Zuckerberg ने इस चीज़ को एम्फेसिस किया है कि ये जो नया chatbot क्रिएट किया जा रहा है, नया लैंग्वेज मॉडल जो क्रिएट किया जा रहा है, इसको एक्सेसिबल रखा जाए मुख्तलिफ कंपनीज़ के लिए, डेवलपर्स के लिए, ताकि वो उससे एआई टूल्स क्रिएट कर सकें विदाउट एनी कॉस्ट, जैसे कि जो मेटा की बहुत सारी दूसरी प्रोडक्ट्स हैं जो कि अपेरेंटली फ्री हैं। लेकिन इसमें कुछ लोगों की तरफ से क्रिटिसिज्म भी सामने आ रहा है, क्योंकि जो डाटा मौजूद है फेसबुक के पास और जो डाटा कलेक्ट किया जाएगा उसके हवाले से प्राइवेसी कंसर्न्स भी हैं, जो पर्सनल डाटा है उसके ब्रीच होने का भी ख़तरा है, और इसी तरह जो डिसइंफॉर्मेशन है जो ऑलरेडी सोशल मीडिया की वजह से बहुत ज़्यादा है, फेसबुक पे इस हवाले से बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म रहा है फ्रॉम लास्ट टेन ईयर्स, मुख्तलिफ पॉलिटिकल सिनेरियोज़ में, सोशल सिनेरियोज़ में और दीगर जो बहुत सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं उनके हवाले से। तो इस हवाले से थोड़ा क्रिटिसिज्म भी आ रहा है इस चीज़ पे कि कहीं कोई ऐसा chatbot लॉन्च ना किया जाए कि जिससे लोगों की जो प्राइवेसी है वो मुतासिर हो। इसके अलावा जो डिसइंफॉर्मेशन है, जो फॉल्स इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी जो बहुत ज़्यादा फ्लडेड है सोशल मीडिया पे, उसमें कहीं बहुत ज़्यादा इजाफा ना हो। तो इस हवाले से क्रिटिसिज्म भी चल रहा है। तो इत्तलाआत ये हैं कि अगले साल के बिल्कुल शुरू में ChatGPT और bard ai इसके कंपटीशन में हमें एक और लैंग्वेज मॉडल देखने को मिलेगा जो कि मेटा की तरफ से लॉन्च किया जाएगा। इससे रेलिवेंट मज़ीद अपडेट्स हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। For latest update you can subscribe our YouTube channel and follow our social media handlers.